अस्सलाम वालेकुम। दो तीन दिन से हो रही है बहुत ज़्यादा बारिश हमारे यहाँ। घर पे सभी को पकौड़े खाने का बहुत मन कर रहा था। मैंने सोचा कि बना लेती हूँ साथ ही साथ रेसिपी भी आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ, जिसके लिए मैंने दो तीन घंटे के लिए सबसे पहले चना दाल को भिगो के रखा है। दाल के पकौड़े बनाने वाली हूँ। उसके बाद मिक्सी जार में मैंने दाल को डाला, साथ में मिर्च एंड थोड़ा सा अदरक एंड लहसुन को कूट के मैंने डाल दिया। इनका मैं बना लूँगी पेस्ट। पेस्ट जो है ज़्यादा फाइन नहीं बनेगा, थोड़ा सा दरदरा ही रहने दूँगी, इससे टेस्ट अच्छा लगता है। तो थोड़े से पेस्ट को मैंने निकाल लिया प्लेट में एंड थोड़े को जार में ही रख दिया, क्योंकि मैं दो तरह के पकौड़े आज बनाने वाली हूँ। एक नॉर्मल दाल का एंड दूसरा जो पकौड़ा है ये वाले पत्ते डाल के। ये पत्ते का नाम क्या है आप मुझे कमेंट करके बताइए। ये पेट के लिए काफ़ी अच्छा होता है एंड ये पकौड़े मैं बना रही हूँ ख़ास अपने पापा के लिए। तो दोनों पेस्ट जो है वो बिल्कुल बनके तैयार है। अब मिर्च तो मैंने पहले से ही डाल रखा है, इनमें मैं ऐड करूँगी प्याज, जिसके लिए प्याज को मैंने बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है और दोनों ही पेस्टों में मैंने प्याज को ऐड कर लिया है। दाल के पकौड़े में थोड़ा ज़्यादा डाला है, जो ग्रीन पकौड़े हैं उनमें मैंने थोड़ा कम डाला, क्योंकि इसमें मसाला और प्याज सब कुछ थोड़ा थोड़ा कम पड़ता है ताकि ये थोड़ा सा हेल्दी हो। तो जो ग्रीन पकौड़ा है उसमें सिर्फ मैंने नमक एंड जीरा का पाउडर ऐड किया और कुछ मसाले नहीं डाले। एंड जो दाल के हैं उसमें मैंने थोड़ा थोड़ा करके सभी मसाला डाल दिया। थोड़ा सा रॉ जीरा जीरा पाउडर भी डाला, मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर साथ में एंड सॉल्ट डाल के सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। थोड़ा सा रॉ चना जो होता है वो भी मैंने डाल दिया है, इससे एक क्रिस्पी एंड क्रंचीपन जो आता है काफ़ी अच्छा लगता है खाते वक्त। अब मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल गर्म होने के बाद मीडियम फ्लेम पे मैं इनको दोनों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है ताकि ये अंदर से क्रिस्पी बन जाए। और ये पकौड़े होने के बाद मैंने डाल दिया अपना जो हर्ब्स वाला ग्रीन पकौड़े थे। और आप देखोगे कि इनको फ्राई करते वक्त इनका जो कलर है वो बिल्कुल चेंज होके डार्क ग्रीन में बदल जाएगा, तब ये पकौड़ा जो है वो बिल्कुल तैयार हो चुका होगा। तो ऐसे ही दोनों जो पकौड़े हैं मेरे बनके बिल्कुल रेडी है। हम सब ने घर पे मिल के खाया, बहुत टेस्टी बना था। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो आप ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं घर पे। ऐसे और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। And thank you for watching. Bye bye.